जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लेके आए हैं आपके लिए solution चैप्टर का पहला पार्ट। Solution को हिंदी में vilyan भी कहा जाता है। तो यकीन जानिए चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी, हमारी, अमीर की, गरीब की, पढ़े लिखे की, बिन पढ़े लिखे की, सबकी जिंदगी से जुड़ा हुआ है। पूरी दुनिया सुबह से शाम तक solution के साथ ही काम करती है। हैं सर, ऐसी बात है? यकीन जानिए बड़ा मजा आने वाला है चैप्टर में आपको। तो थोड़ा चलिए हमारे साथ जानते हैं solution को। सर solution को जानने से पहले आपको जानना पड़ेगा मिक्सचर। है मिक्सचर? जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। और मिक्सचर को बोलते हैं मिश्रण हिंदी में। When two or more substances or components are added physically in any ratio, that is simply known as mixture. बच्चों जब दो या दो से ज्यादा कंपाउंड को, पदार्थ को आप किसी भी अनुपात में मिक्स कर देते हैं, अपने हाथों से उनको मिला देते हैं, तो वो बन जाता है आपका मिश्रण या मिक्सचर। क्लियर हुआ? सर मुझे कहां मिल सकता है मिक्सचर? मैंने तो देखा ही नहीं। मैंने कहा था ना आपसे कि दुनिया में solution के बिना गुजारा है ही नहीं, मिक्सचर के बिना गुजारा है ही नहीं। हर कोई मिक्सचर और solution सुबह से शाम तक यूज करता है। तो आइए उन कुछ एग्जाम्पल की बात करते हैं जो आपने डेली लाइफ में देखे हैं। Air, sea water, sand and gravel in water etcetera. Sir लंबी लिस्ट है, एटसेट्रा कहना ठीक नहीं रहेगा, पर यहाँ पे हमने कुछ तीन एग्जाम्पल लिए हैं। आपने एयर देखा है सुबह से शाम तक, बताइए सर बिना एयर के क्या गुजारा कोई कर सकता है? कोई नहीं कर सकता। सबको जिंदा रहने के लिए एयर की जरूरत है और air is the example of mixture. बच्चों एयर एक मिक्सचर है। जरा सोचिए एयर में कितनी सारी गैसें होती हैं। आपको पता है नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है, हीलियम है, आर्गन है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हैं। सर बस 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 सर आपको अंदाजा हो गया होगा कि वहां पे एयर के अंदर बहुत सारी गैसें जो हैं वो अलग-अलग अनुपात में एक साथ रहती हैं, इसीलिए एयर हमारा मिक्सचर कहलाता है। अब बात करते हैं सी वाटर की। आप जानते हैं कि समुद्र का पानी खारा होता है। क्यों होता है? क्योंकि सर समुद्र के पानी में, सी वाटर के अंदर बहुत सारे मिनरल्स डिसॉल्व रहते हैं। और आप तो जानते हैं देश का नमक, हाँ हाँ आपका और मेरा नमक, वो नमक भी हमको सी वाटर से ही मिलता है। लेकिन ये एग्जाम्पल जो है ये कहलाता है मिक्सचर। अब बात करते हैं सैंड एंड ग्रेवल। आपने पानी लिया, बचपन में सब लोगों ने खेल खेला हुआ है। पानी के अंदर हम लोग रेत को घोलते हैं और छोटी छोटी जो पथरी होती है, पत्थर होती है, जिन सड़कें बनाई जाती है, उनको आप पानी में डाल दीजिए। अब आपने एक पथरी डाली हो गिलास के अंदर या दो पत्थर डाले हो, एक चम्मच आपने रेत डाला हो या एक मुट्ठी डाला हो, वो भी कहलाएगा मिक्सचर। और देखिए नमकीन, नमकीन का नाम लेते ही मुंह में पानी आ गया होगा। आपकी स्लाइड ऊपर दिखाई दे रही होगी, पानी मत लाइए, थोड़ा देखिए ध्यान से नमकीन के अंदर आपको क्या क्या चीजें दिखाई दे रही है। बहुत सारी चीजें रंग बिरंगी, काजू बादाम नमकीन है, ये सब आपने अलग अलग अनुपात में कटोरे के अंदर मिक्स कर दिया है, हाथों से मिक्स कर दिया है और बन गया है आपका नमकीन का मिक्सचर। अगली video देखिए, अब आपको मीठा लगेगा क्योंकि ये जो स्लाइड है ये जेली बीन्स की है। देखिए कितनी सारी सुंदर सुंदर जेली बीन एक साथ हमने अलग अलग गिनती नहीं करी है, बस ऐसे ही हमने मिक्स कर दिया। तो ये भी है आपका जेली बीन का एक मिक्सचर। नेक्स्ट देखिए बच्चों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे glass full of salt and water, पानी के अंदर आपने नमक घोल दिया है, सॉल्ट घोल दिया, ये भी बन गया है आपका मिक्सचर। क्लियर? तो सर बताइए, इतने सारे आप सुबह से शाम तक मिक्सचर बनाते हैं, solution बनाते हैं और आप कहते हैं कि हमें पता नहीं है, कमाल करते हैं आप। तो आइए और अच्छे से समझते हैं इन चीजों को एक इमेज की हेल्प से। इस इमेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्फीयर है आपका ब्राउन कलर का, ब्लैक कलर का, आपका यहाँ पे रेक्टेंगुलर एक शेप है, एक ट्रायंगल बना हुआ है स्काई ब्लू कलर का, पिंक कलर का, ये फ्लावर शेप यहाँ पे एक कंपोनेंट है। यहाँ पे हमने चार कंपोनेंट लिए हैं। क्या आप देख सकते हैं कि चारों कंपोनेंट की शेप या साइज जो है वो सेम है? नहीं सर, ये अलग अलग शेप और साइज वाले कंपाउंड हैं, ये कह लीजिए कंपोनेंट हैं। इनको आपने हाथों से मिक्स कर दिया, एक साथ आपने जब इनको मिक्स किया तो ये कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। तो आपको ऊपर बताया था कि जब दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट को आप किसी भी अनुपात में मिक्स कर देते हैं तो मिक्स करने के बाद, हाथ से मिलाने के बाद जो भी आपको दिखाई पड़ेगा या मिलेगा that is known as mixture. तो ये है आपका मिक्सचर। मिक्सचर ई सब्सटेंस और कंपोनेंट हैज इट्स आइडेंटिटी। बच्चों मिक्सचर के अंदर जितनी भी चीजें आप मिलाते हैं वो कभी भी केमिकली रिएक्ट नहीं करती हैं, कभी भी वो आपस में मिलके कोई नया पदार्थ नहीं बनाती है। ये ध्यान रखिएगा, वो मिक्सचर के अंदर जितनी भी चीजें आपने मिलाई हैं वो सब वहीं पर रहती हैं और हर एक की आप पहचान कर सकते हैं, हर एक को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Components can be detect by thermal और mechanical method, example chilli powder and sugar crystal. मान लीजिए बच्चों आपके पास चिली पाउडर है, लाल मिर्ची पाउडर, उसके अंदर आपने चीनी के कुछ क्रिस्टल डाल दिए और उनको हाथ से शेक कर दिया, मिक्स कर दिया। भी उसको देख के पहचान सकता है कि उसके अंदर लाल मिर्च पाउडर है और हमारे चीनी के क्रिस्टल हैं, और उनको हम लोग अलग भी कर सकते हैं क्योंकि वो केमिकली रिएक्ट नहीं करते हैं। यही आपको ऊपर पिछले पॉइंट पे बताया था कि मिक्सचर के अंदर जो आपकी कंपोनेंट पदार्थ जो चीजें होती हैं वो केमिकली रिएक्ट नहीं करते हैं, वो वहीं पर सस्टेन करते हैं, आप उनको पहचान सकते हैं और उनको आप सेपरेट भी कर सकते हैं। अगर आप देखें तो आप बहुत सारी चीजों को हाथ से हैंड पिकलिंग के द्वारा या फिल्टर करके या उसको छान के, कैसे बहुत सारे तरीके होते हैं बच्चों, फिजिकल मेथड्स कहलाते हैं, उनको आप अलग कर सकते हैं।
अब बात करते हैं types of mixtures की। तो बच्चों मिक्सचर जितने भी होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होते हैं होमोजीनियस और दूसरे होते हैं हेट्रोजीनियस। बच्चों होमोजीनियस जो है, होमोजीन्स एक ग्रीक वर्ड है, ग्रीक लैंग्वेज का, वहां से जनरेट किया है, वहां से इसको लिया गया है। होमो मीन्स आप जानते हैं सेम, और जीन्स का मतलब होता है कंडीशन या स्टेट। बच्चों कोई भी ऐसा मिक्सचर जिसके अंदर सिंगल फेज होती है वो होमोजीनियस कहलाता है, लेकिन हेट्रो मीन्स होता है डिफरेंट और जीनियस तो आप जानते हैं स्टेट के लिए यूज कर रहे हैं। तो कोई भी ऐसा मिक्सचर जिसके अंदर एक से ज्यादा या अलग अलग फेज होती हैं वो कहलाता है हेट्रोजीनियस। बच्चों सिंपल सी भाषा में अगर बोलें कि ऐसा मिक्सचर जिसके अंदर सिंगल स्टेट होती है या सिंगल फेज होती है। अब देखिए मैंने वर्ड यूज किया है स्टेट, कंडीशन की बात कर रहा हूं मैं, कि जहां पे आप चीजों को आंख से देख के अलग अलग ना कर सके, ना बता सके, वो मिक्सचर कहलाएगा होमोजीनियस। लेकिन जब आप मिक्सचर को देख के उसकी अंदर जितनी भी चीजें आपने मिलाई थी, जितने कंपोनेंट मिलाए थे, अगर वो आपको अलग अलग दिखाई पड़ रहे हैं तो it means वहां पे एक से ज्यादा स्टेट है, एक से ज्यादा चीजें वहां पे आपको दिखाई पड़ रही हैं। That's why it is known as different phase. तो ऐसा मिक्सचर जिसके अंदर एक से ज्यादा फेज होती हैं, एक से ज्यादा स्टेट होती हैं, वो कहलाता है हेट्रोजीनियस। इसको हिंदी में विषमांगी बोलते हैं और होमोजीनियस को समांगी बोलते हैं। कुछ लोगों को याद आ भी गया होगा। Substance are uniformly distributed. बच्चों होमोजीनियस मिक्सचर के अंदर जितनी भी चीजें आप मिलाते हैं वो एक साथ इक्वली यानी समान रूप से वहां पर फैल जाती हैं। जो आपका मिक्सचर होता है उसके अंदर कंपोनेंट जो होते हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, स्प्रेड हो जाते हैं। लेकिन जो हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है उसके अंदर जितनी भी चीजें आपने मिलाई हैं वो इक्वली नहीं मिल पाती हैं, वो अनइवनली, समझ रहे हैं ना आप, अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूट रहती हैं। जैसे एक आदमी लड्डू बांटने के लिए पांच लोगों में खड़ा होता है तो उस आदमी ने हर आदमी को एक एक लड्डू दे दिया। That is known as evenly और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन। अगर एक आदमी दो लोगों को देता है तीन तीन लड्डू, एक को देता नहीं है, एक को एक दे रहा है, तो ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन क्या इक्वल या इवन कहलाएगा? नहीं सर, ये कहलाएगा अनइवनली डिस्ट्रीब्यूशन। क्लियर है आपको? और ऐसा मिक्सचर कहलाता है हेट्रोजीनियस, क्योंकि उसके अंदर कंपोनेंट इक्वली डिस्ट्रीब्यूट, समान रूप से वितरित नहीं होते हैं। Particles can not be seen by naked eyes. बच्चों होमोजीनियस मिक्सचर में जो पार्टिकल्स होते हैं, जो कंपोनेंट, जो चीजें आपने मिलाई हैं, उन चीजों के, उन कंपोनेंट के, उन कंपाउंड के जो पार्टिकल होते हैं वो बहुत छोटे साइज के होते हैं, स्मॉलर होते हैं, एंगस्ट्रॉम उनका साइज होता है, और छोटा साइज होने की वजह से वो इजीली इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, आपस में अच्छे से मिल जाते हैं। इसीलिए ऐसे मिक्सचर में आपको सिंगल फेज या सिंगल स्टेट दिखाई पड़ती है। जैसे हवा की अगर बात करें, हवा के अंदर बहुत सारे गैस मॉलिक्यूल्स रहते हैं, अभी बताया था स्टार्टिंग में आपको, और उनका साइज जो होता है बहुत छोटा होता है, इसलिए वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। और कोई भी महाबली ऐसा नहीं है दुनिया में जो आंखों से देख के बता दे सर पीछे हट जाओ, आपकी तरफ नाइट्रोजन का हमला हो रहा है, आपकी तरफ CO2 आ रही है, और देखो सर लपक के पकड़ लो वो ऑक्सीजन जा रही है। है कोई जो ऐसे बता सके, पहचान कर सके? काई नहीं कर सकता है, क्योंकि सर वहां पर उनके पार्टिकल का साइज छोटा होता है, जिसकी वजह से वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, आंख से दिखाई नहीं पड़ते हैं, और ऐसा मिक्सचर कहलाता है होमोजीनियस। अब बात कर लेते हैं हेट्रोजीनियस की। हेट्रोजीनियस में जो पार्टिकल का साइज होता है, जो चीजें आपने मिलाई थी कंपोनेंट या कंपाउंड, उनके पार्टिकल का साइज बड़ा होता है। बड़ा होने की वजह से वो आपस में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पाते, अच्छे से मिक्स नहीं हो पाते हैं, इसलिए वो अलग थलग पड़े रहते हैं। बिल्कुल सही, अलग थलग, जैसे हमारे यहाँ आजकल चल रहा है ना, चाइना का बायकाट करो बायकाट करो, लेकिन टिकटॉक नहीं छोड़ेंगे, चाइनीज ऐप यूज करेंगे, यूसी ब्राउजर यूज करेंगे और सरकार को गाली देंगे। बच्चों हमको भी कुछ करना है ना, हमको एक साथ रहना है, हमको होमोजीनियस बनना है, हेट्रोजीनियस नहीं। तो हेट्रोजीनियस ऐसा मिक्सचर होता है जिसके अंदर कंपोनेंट का, पार्टिकल का साइज बड़ा होता है, जिसकी वजह से वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाते हैं और वहां पर एक से ज्यादा स्टेट आपको दिखाई पड़ती है या मिलती है। अब देखिए मैंने आपके सामने दो इमेज बनाई हैं, इन दोनों इमेज को हम लोग एग्जांपल की तरह यूज कर सकते हैं। फिर से एक बार देखिए, यहाँ mixture of water and NaCl लिखा है। इस बर्तन के अंदर, इस कंटेनर के अंदर, वेसल के अंदर हमने पानी लिया और नमक लिया, तो आप देखिए इसके अंदर आपको केवल वाटर ही दिखाई पड़ेगा, कोई भी दूर से देख के ये नहीं पहचान सकता कि नमक के पार्टिकल कहाँ हैं या वाटर के पार्टिकल कहाँ हैं, क्योंकि इनका साइज बहुत छोटा होता है और ये इक्वली या इवनली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। सिंगल स्टेट, आपको केवल लिक्विड स्टेट दिखाई पड़ेगी, कहीं पे सॉलिड नमक या वाटर मॉलिक्यूल दिखाई नहीं पड़ेगा। That's why this is the example of homogeneous mixture. अब देखिए यहां पे आपने कंटेनर लिया, वेसल लिया, इस बर्तन के अंदर आपको कुछ वाटर भरा हुआ दिखाई दे रहा है और नीचे आपको सैंड दिखाई दे रहा है। अगर आप पानी के अंदर सैंड या रेत को, बालू को घोलते हैं तो क्या ये बालू घुलेगा, रेत घुलेगा? ये रेत नहीं घुलेगा, ये सैंड नहीं घुलेगा, ये बर्तन में नीचे बैठ जाएगा। और कोई भी इनको देख के आसानी से पहचान सकता है कि सर इस मिक्सचर के अंदर एक से ज्यादा स्टेट है, एक से ज्यादा फेज है, क्योंकि यहां पे चीजें जो हैं वो अलग-अलग दिखाई पड़ रही हैं, रेत अलग और पानी अलग। क्लियर है आपको? तो ये एग्जाम्पल हुआ हमारा हेट्रोजीनियस मिक्सचर का। तो, तो बच्चों आज हमने जाना solution चैप्टर के पहले पार्ट में कि मिक्सचर क्या होता है, मिक्सचर कैसे बनाया जाता है, मिक्सचर कितने टाइप का होता है। और जाते जाते मैं आपको बता दूं कि जो हमारा होमोजीनियस मिक्सचर है यही हमको पढ़ना है because that is known as solution. Clear है? अगले पार्ट में डिस्कस करते हैं, जुड़े रहिए हमारे साथ।